हेलो दोस्तों कैसे हैं आप लोग आपका मेरे यूट्यूब चैनल पुनीत मैस पर बहुत-बहुत स्वागत है जैसा कि मॉर्निंग में हम लोग ने आज आज आपको जेल प्रहरी के सिलेबस के बारे में बताया था तो वो वीडियो आप लोग ने देखी पसंद भी की और आप जेल प्रहरी की बात होगी आज का जो मैं वीडियो बनाने जारा हूँ वह मैं बनाने जारा हूँ फ्रैक्शन का ठीक है अब यह जो फ्रैक्शन का वीडियो बनने जा रहे यह ओर एक बंदी के लिए जरूरी है ठीक है चाहिए अगर वह ऐससे सिक त्यारी कर रहा तब तो आई यह शुरू गर्तें, आज का वीडियो, fraction, सबसे पहले आपको यह पता होना चाहिए, विटा, कि Fraction होता क्या है, बच्चों को यह नहीं पता होता है, कि Fraction क्या होता है, तो सबसे पहले हम लुग Fraction के बारे में जानें, Fraction क्या होता है, Fraction को किस तरह से यूज किया जा सकता है, fraction का use हम कितने अच्छे तरीके से बहता तरीके सकते हैं विटा अगर fraction का use करना आपको आगया तो समद्दो math के बहुत सारे concept आपके ऐसे clear हो जाएंगे मैं guarantee ले रहा हूँ, मैं बहुत सारे concept कहल फ्राक्शन के help से आपके complete करा दूँगा, fraction के basic concept है, basic concept है जिसके लिए जो की पूरी math में कहीं पर भी use हो जाता है, ठीक है और fraction से calculation करना इतनी आसान हो जाता है कि बुचान, जैसे fraction से लोगों लगता है, डल लगता है, ठीक है लगता है कि fraction आगे, आप calculation करना थोड़ा सा मुश्किल हो जागा, नहीं, कोई मुश्किल नहीं होता है ठीक है, मैं हूँ, आपके लिए देखेगा अभी कितना असान बना दूँगा, ठीक है तो fraction, fraction का मदलब क्या होता है, भिन सबसे पहले आपको यही पता हो ना जी, कि fraction का मनलब भिनने में क्या होता है, भिन होता है अब बचे कह रहे हैं, आखिर यह जो fraction या भिन आप बार बार नाम ले रहे हैं, इसको थोड़ा सा आप इसकी definition बता दीजें, ठीक है, तो मैं बता देता हूँ, ठीक है, कोई भी ऐसी संख्या, कोई भी ऐसी संख्या, जो numerator और denominator से मिलकर बनी होती, उसको क्या करते हैं, fraction करते हैं, ठीक है, कोई भी ऐसी संख्या, जो अंश और हर, numerator numerator, और denominator denominator, ठीक है कोई भी ऐसी संख्या, जो numerator और denominator से मिलकर बनी होती numerator का मलब भिना अंश होता है clear है हिंदी में और denominator का मलब गया होता है, हर होता है, ठीक है, कोई भी ऐसी संक्यार जो numerator और denominator से मिलकर बनी होती, उसको क्या कहते है, fraction कहते हैं, ठीक है, normally मैं कभी भी, अगर मुझे कोई fractional number कभी भी मानना होगा, तो मैं n upon d के form में मानूँगा, ठीक है, n का मनलब numerator, d का मनलब denominator ठीक है, तो कोई भी ऐसी संक्या जो numerator और denominator के form में होती उसको क्या करते है, fraction करते है fraction क्या होता, समझ में आ गया है, ठीक है थोड़ा सा मैं example देके समझाता हूँ ठीक है, हटा दो बिटा इसको, चले ठीक है, ठीक है, ठीक है यह पर माल लिजे, लिखा है, 1 is 2, 3, 1, 1 whole 3 by 4 लिखा हुआ है, ठीक है, 1 साही 3 बटे 4 लिखा हो, यह भी हमारा क्या है, fraction है क्यों, क्योंकि हमारा बिटा mixed fraction है, कहीं पर 1 साही 3 बटे 4 लिखा है, तो हमारा क्या है, mixed fraction, तो यह भी हमारा क्या है तो फ्रैक्षन ग्या होता है समझ में हाग एक कोई ऐसा नंबर जो थोड़ा सबस्क्राइब आपको पहना सिखा ओगा परैक्शन को पहना सिखा दू ठीक है जैसे माली जह कहीं डिखा थी वाई 4 का मतलब क्या होता है यह धेयान से सुनेगा थिक है सबनाइब किसी बंदे से पूछें कि 3 x 4 का मंदब क्या होता तो कोई बंदग आईगा 3 x 4 एक fraction और जहां पर 3 numerator और 4 क्या है denominator है ठीक है लेकिन fraction को पहना आपके एक तरीका होता है क्या तरीका होता वो मैं आपको सिखाने जा रहा हूँ ठीक है जैसे मालीजे मेरे पास आज के बास से कहीं पर भी जैसे 3 x 4 या कोई भी fraction number लिखा है तो नीचे वाले को हमेशा क्या आप समझेंगे total क्या समझेंगे total बात समझ में आ रही है ठीक है और 4 में से पहले 4 भाग था अब ही कितना हो गया 3 हो गया बात समझ में आ रही थीक है मलब एक भाग वह हो गया 2 हो गया बात समझ में आ रही है हिक है थोड़ा फीर से मैं आपको समझा दे रहो जैसे माली जे 3 बड़े 4 market का मलब क्या हो गा कि पहले मेरे पास total 4 भाग था, लेकिन 4 में से 1 भाग गायब हो गया, तो मतलब कितना बचा, 3 भाग बचा, बात समझ में आ रही है, ठीक है, जैसे माली जे, जैसे इसको remaining भी आप कह सकते हैं, क्या कह सकते हैं, remaining भी कह सकते हैं, ठीक है, total मेरे पास पहले 4 था, भी कितना बचा 3 बचाA, clear है, ठीक है जैसे माली जी कई भी लिखा है, एक बटे 5 एक बटे 5 का मतलब क्या हुऊ एक बटे 5 का मतलब यह हुँआ कि यहाँ पर total मेरे पास पहले कितना था, past था total मेरे पास कितना था, past था अभी कितना हो गया, 1 हो गया clear, बात समझ में आ रही, total मेरे पास पहले 5 था, अभी कितना हो गया एक हो गया, एक भाग हो गया, clear है ठीक है, जैसे माली ची कहीं भी लिखा है 7 by 11, 7 by 11 का मतलब क्या है कि मेरे पास पहले total कितना ratio था, total पहले मेरे पास 11 था, लेकिन अभी कितना बचा है, 7 बचा है बात समझ में आ रही, मतलब 4 भाग कहीं क्या हो गया गायब हो गया, बात समझ में आ ही, ठीक है तो ये fraction को पहना आया कि नहीं आया बात समझ में, ठीक है कुल मिला के बस मैं इतनी बात कहना चाहरा हूँ कभी भी अगर fraction number लिखा रहेगा तो नीचे वाले को आप हमेशा क्या पढ़ेंगे total, क्या पढ़ेंगे total, वो भी ratio के form में, किस form में, ratio के form में, ठीक है अब ज़रा देखिएगा, थोड़ा सा और मैं आपको explain कर दे रहा हूँ ठीक है, इसको हटा दू बीटर, चली थोड़ा सा मैं और explain कर दे रहा हूँ कुरा मैं basics एक दम पढ़ा रहा हूँ आपको न जैसे माल दीजे, कहीं पी लिखा है a is equal to 3 by 5 लिखा है, जैसे माल दीजे, ठीक है a is equal to 3 by 5 a is equal to 3 by 5 का मतलब सुनिएगा क्या होगा a is equal to 3 by 5 का मतलब यह है कि total 5 है total 5 है, ठीक है लेकिन a के पास कितना है a के पास कितना है, 3 है बात समझ में आ रही है, ठीक है a के पास कितना है, 3 है, नहीं समझे मतलब total हिस्सा 5 है, लेकिन उस 5 हिस्से में से A का हिस्सा कितना है 3 है यह 3 by 5 का मतलब यह होता है जैसे माली जी कहीं पिले का है B is equal to 4 by 11 B is equal to 4 by 11 का मतलब क्या हुआ कि total हिस्सा मेरे पास जैसे 11 है total हिस्सा मेरे पास कितना है 11 है लेकिन 11 में से B के पास कितना है B के पास 4 है, बाग समझ मारी, टोटल मेरे पास 11 है, लेकिन B के पास कितना है, 4 है, ठीक है, तो बाकी का बचा 7 कि सी और के पास होगा, बाग समझ में आ रही है, ठीक है, जैसे मा लीजी कहीं पर लेखा है, C is equal to 11 by 16 लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है, C is equal to 11 by 16 लिखा के घ्यारखे जो दो सोला गें c के पास कितना 11 अभी के रहा है अब हो रहा है घिक है convergence कभी अगर इंडी बेदर जैसे इंडी गर्फीतर पैस को मतलब यह ईकला थे पास कृतने तो आप आप ड़े ऐसी और सोजे और मैं आगे बात करने जाहरों जैसे माली जैक लिखा ए एक लिखा हुए एक आपको पतला थी टूटल कितना आठ आठ इसमुझें समझेश मनलब टोटब मेरे पास अठ रेशीओ था उसमें से B के पास 5 है और A के पास कितना है? 3 है आ रहा है? Are you getting my point? समझ में आ रहा है, clear है? इसी तरीके से आगी की बात करते है जैसे माली जी कहीं पी लिखा A by B A by B is equal to 11 by something 15 लिखा हुआ है 11 by 15 लिखा हुआ, 11 by 15 का मतलब क्या हुआ? कि B के पास 15 है, A के पास 11 रेशियो है तो टोटल कितना है? 5, 6, और 1, 1, 2 जोड लिजे, 5, 6, और 1, 2 मलब टोटल अगर 26 है, तो 26 हिस्से में से A के पास 11 है, और B के पास 15 है आ रहा है? आ रहा है ना? मजा आ रहा है? ठीक है, मजा आएगा, ठीक है? बस पहना है आपको, ठीक है? गर्मी अर्मी नहीं देखनी है ठीक है? कुछ लोग को लग रहा होगा कि सर को पसीना बहुत आ रहा है, हाँ गर्मी है इसलिए आ रहा है ठीक है? लेकिन अगर आप किसी काम को मन से करेंगे, तो कोई गर्मी साधी नहीं लगती है ठीक है? ठीक है? ठीक है? ये का मैं आपके लिए बहुत मन से कर रहा हूँ ठीक है? जैसे माली जी कहीं पिला लिखा, A by B is equal to 2 by 9 लिखा हुआ है, क्या लिखा हो? A is equal to 2 by 9 लिखा हुआ है, तो A is equal to क्लियर है सबको, ठीक है? चलिए तो अभी क्लियर हो गई, इंडिविज्वल जब लिखा रहे, जैसे यहाँ पर क्या A is equal to 3 by 5 लिखा होता है, तो इसका मलब क्या होता है? कि टोटल 5 है, तो A के पास कितना 3 है? लेकिन अगर A by B is equal to 3 by 5 लिखा है, इसका मलब क्या होता है? कि A के पास 3 रेशियो है, B के पास 5 रेशियो है, तो टोटल कितना रेशियो? 8 रेशियो है अब आ रहा है समझ में, ठीक है? तो फ्रैक्शन क्या होता है? अब ये बच्चों को तीट की होता है, जो पहला फ्रैक्शन का टाइप सहता है सिंपल फ्रैक्शन का अगर धिक है, अगला जो फ्रैक्शन का टाइप होता है, उसको चलेए लेशियो है। कहिसे डेसीमал fraction कॉन्सा फ्रेक्शन फ्रेक्शंट er देसे मलें फ्रेक्शन वाल अलब सब्लोब इना डेइसे मलेक्शन मतलब ड हाम लोग् perspectives मृतलब लोगोष मारी मजा आ रहे अच्छा अगला जो फ्रेक्शन का टाइप होता है उसको कहते हैं जिसे ही simple fraction हो, simple fraction मालब सरल भिन ये हो गया, decimal fraction, decimal fraction मालब दस्टमलो भिन और अगला जो fraction का type होता है, continuous fraction, कौन सा fraction, continuous fraction, continuous fraction का मतलब होता है, सतत भिन ठीक है, इसको हम लोग recurring decimal भी कहते हैं, बात समझ में आ रही, अभी इसकी बात आगी करेंगे, इ पहले हम लोग simple fraction की बात करेंगे simple fraction के बात करने के बाद इसको पर question करेंगे फिर decimal fraction फिर continuous fraction की बात करेंगे ठीक है और भी बहुत सारे variety के question होता है वो मैं आपको बताऊंगा ठीक है एक एक चीज चुन-चुन के बढ़ाऊंगा ठीक है आप परिशान लोग घर में रहो सुरच्छित रहो पढ़ाई करते रहो clear है चलिए आईए देखते है simple fraction अब देखिए बेटा जो simple fraction होता उसके भी तीन टाइप होते है जो simple fraction होता है अब बेटा ये सब पूछा नहीं जाता है लेकिन हाँ इसका ये theoretical part होता है इसलिए मैं आपको बता दे रहा हूँ ठीक क्योंकि कोई भी चीज पढ़नी चीए एकदम शुरू से पढ़नी जो पहला fraction होता है उसको कहते है proper fraction जो अगला fraction होता है उसको कहते है improper fraction कौनसा fraction improper fraction clear है और जो अगला fraction होता है उसको कहते है mixed fraction क्या कहते है mixed fraction ठीक है इसको हिंदी में कहते है उचीद भिन्द क्या कहते है उचीद भिन्द या आप सम भिन्द भी कह सकते है ठीक है उचीद भिन क्लियर है, improper fraction मईलब अनुचित भिण, ना, इसको हिंदी में कहते है, अनुचित भिण, clear है, mixed fraction को कहते है, मिश्रिद भिण, कौन से भिण, मिश्रिद भिण, ठीक है, तो simple fraction के भी तीन type होते है, proper fraction, English में पढ़िए थोड़ा सा, ठीक है, proper fraction, improper fraction, और missed fraction, proper fraction मतलब उचित भिन, अनुचित भिन और missed भिन ठीक है, अब proper fraction क्या होता है थोड़ा सा सीख लिजें, ठीक है proper fraction को उपर question पुछाया था है जैसे माल लिजे, मैंने कहीं लिखा है 3 by 5, ठीक है 3 by 5 लिखा है, या फिर मैंने कहीं लिखा है 4 by 7 या फिर कहीं लिखा है 7 by 11, clear है, ठीक है तो आप देखिए, proper fraction कहने की पहचान क्या होती बटा, proper fraction कहने की पहचान यह होती, कि इसमें numerator छोटा होता और denominator बड़ा होता है ठीक है, तो कभी भी अगर numerator छोटा हो, numerator क्या हो, छोटा हो और denominator क्या हो, बड़ा हो numerator क्या हो, छोटा हो भी या numerator छोटा हो, और denominator क्या हो बड़ा हो, अगर numerator छोटा और denominator बड़ा हो, तो उसको कहते है proper fraction, क्या कहते है, proper fraction ठीक है, तो कभी भी अगर numerator छोटा होगा, denominator बड़ा होगा तो उसको कहेंगे, बीटी आप proper fraction वैल्यू क्या होती अब सुन दो क्या होती इधा लिग दो इधा लिग देता हूं ठीक है देखो प्रापर फ्रेक्शन की वैल्यू क्या होती less than 1 क्या होती पीटा less than 1 एक से हमेशा छोटी होती है क्योंकि आप खुद देखो 3 by 5 अगर आप 3 by 5 करोगे तो 0.something आएगा नहीं समझें ठीक है अगर 3 by 5 करोगे तो 0 लगाओ 0.6 something आगा 0.6 वो 1 से छोटा ही बड़ा है छोटा है ठीक है अचा इसी तरह 4 बटे 7 करोगे तब भी 0.something आएगा इसी तरह 7 by 11 करोगे तब भी 0.something आएगा तो बस मैं यही आप से कहना चाहरूँ क्या कहना चाहरूँ मैं यही आप से कहना चाहरूँ कि जब numerator छोटा और denominator क्या हो बड़ा हो तो उसको क्या कहेंगे proper fraction याद रखोगे की नहीं रखोगे याद रखोगे भई clear है सबको मजा आ रहा है तो इसका मतलब यह हो गया कि proper fraction कहा हो तो जब numerator छोटा और denominator बड़ा हो तो उसको proper fraction कहते है अब बच्चे कह रहे है कि improper fraction क्या होता है बच्चे कह रहे है improper fraction क्या होता है improper fraction क्या होता है जैसे माली जी 5 by 3 लिखा हुआ है 7 by 4 लिखा हुआ 11 by 7 लिखा है numerator बड़ा हो और denominator छोटा हो उसको क्या कहते हैं improper fraction कहते हैं क्या कहते हैं अनुचित भी ने कहते हैं improper fraction कहते हैं clear है ठीक है तो proper fraction में क्या होगा numerator छोटा होगा denominator बड़ा होगा तो उसको proper fraction कहेंगे और proper fraction की value हमेशा एक से छोटी होती less than one होती यह exam में बेटा पुछा गया याद रखना हो यह जेल प्रहरी वाले सारे याद रखेंगे की proper fraction की value less than one होती ही कि इसी तरीके से जो improper fraction होती है हुए एक से बड़ी होती है एक से बड़ी होती क्योंकि इसमें जी में चाश्चर थे श आ CONs करावी चूटा होता है ठीक है तो कभी भी लेटर वह घ्र नॉमनेटर चोंटा तो उसका इंप्रॉपर f इंप्रॉपर फ्रेक्शन की वेल्यू हमेशा क्या होगी ग्रेटर दन और इकल टू वन या तो एक से बढ़ी होगी या एक के बराबर होगी याद रखोगे ठीक है तो इंप्रॉपर फ्रेक्शन की वेल्यू क्या होगी एक से बढ़ी या एक के बराबर होगी अगला बया जो बैठा है अगला बैठा है mix fraction, mix fraction का मादला होता है मिश्रित बेंट रही है बिटा आप लोग ने सुना होगा कभी कभी Saturday में, आज कल तो बया हर एक Saturday घर हमें मन रहे हैं अगर हर एक Saturday घर में मन रहे हैं इसका मतलब यह हो गया कि भाई जो भी Saturday घर में आप मना रहे हैं ठीक है जो भी आप Saturday घर में मना रहे हैं इसका मतलब यह हो गया कि भाई Saturday को सबजी बची रहती है जब Saturday को सबजी बची रहती है तो मम्मी सारी सबजीया मिला देती है कड़ाई के अंदर सारी सबजीया मिला देती है और बनाती है और उसके बाद शाम को जब खाना खाने तुम बैखते होhstा है मंबी जड़ना इकिले ही जब खाते हो तो मुह कुछके अगले दिन संडिय आयो, जो अगले दिन सुबह पनीर बनने वाला वो नहीं बनेगा बात समझ में आ रही है डिया तो जो भी मम्मी सनीवार को सबजी बनाती उसको mix wedge करते हैं तो mix wedge में बहुत सारी चीजें जैसे मिले रहती है वैसे mix fraction में भी दो तरीक एक चीजें मिले रहती है क्या जैसे कहीं लिखा 1,2,5 क्या लिखा 1,2,5 अगर कहीं 1,2,5 लिखा इसका मलब यह हमारा क्या है बेटा mix fraction है क्या है mix fraction mix fraction का मलब होता है कि जहां दो चीजें मिली है जैसे यह जो एक साही दो बटे 5 है तो यह जो एक है बेटा इसको integer कहते हैं क्या कहते है integer integer का मलब पोड़ां clear है ठीक है यह जो एक है यह integer है यह जो दो बटे 5 है हमारा इंटीजा से मिलकर बना होता और एक किस से बना होता, फ्रैक्शन से मिलकर बना होता, तो कभी भी कोई भी चीज, अगर हमारी दो चीजों से मिलकर बना है, कोई भी फ्रैक्शन हमारा दो चीजों से मिलकर बना है, इसका मलब वो क्या है, मिक्स फ्रैक्शन कैसे थोड़ा गुरुजी बताईए ठीक है मैं बताऊंगा देखिए बचपन में आपको आपकी टीचर ने सिखाया होगा कि एक साही जो दो बटे पांच होता उसमें पांच को एक से गुड़ा कर लो उसमें दो जोड़ लूँ टीचर ने जो सिखाया वो तुम सीख गए आज मैं खोलने जा रहा हूँ आपके सामें खोल दूँ चलिए आज आवई अब ये राज खुलने जा रहा है ठीक है जैसे मालीजे एक साही दो बटे पांच लिखा हुआ है तो पेटा ये जो पांच है इसको कहते हैं डिवाइजर क्या कहते हैं डिवाइजर हिंदी वाले सुन लो भी या हिंदी वाले सुन लो भाजक डिवाइजर डिवाइजर को भी या भाजक कहते हैं ठीक है एक क्या होता है एक होता है रिमेंडर क्या होता है एक होता है रिमेंडर मनलब शेश फल ठीक है दो क्या होता है दो होता है कोशिंट क्या होता है कोशिंट कोशिंट म लिख लो उल्टा कर लो इसको ये एक क्या है कोशन्ट है कोशन्ट मलब भाग फल गर्मीत नहीं है न तो गड़बड हो जाता है भाई ठीक है कोई दिक्कत वाली बात नहीं मैंने आप सही कर दिया आप सही कर लेना तुम भी अपनी कॉपी में ठीक है तो यह जो पाँच क्या है डिवाइजर है एक क्या है कोशंट है दो क्या है रिमेंडर है भाज जी बराबर भाजक गुड़े भागफल प्लस सेशवल गाउवाले गुरू जी बताये ते याद करो कसा में तुमको को रोना की याद आ रहा है मजा रही है ठीक है तो वही चीज है कि मैंने आपको पहली बताया ते गाउवाली भी या गुरू जी बताये थे कि dividend is equal to divisor into quotient plus remainder या फिर भाज बराबर भाजक गुड़े भागफल प्लस सेशवल तो उसी concept से क्या होता है भाज जी ने कि यह बता देते है बेसिक concept तो बताते है तो यहां पर इसलिये 5 का एक से multiply होता है उसमें 2 add हो जाता है तो 5 एककम 5 5 2 7 तो यहाँ पे जब करोगे तो क्या आएगा 7 by 5 आएगा ठीक है अच्छा इसको भी solve करो 5 एककम 5 5 2 7 तो यहाँ पे भी क्या आएगा यहाँ पे भी 7 by 5 ही आएगा आएगा कि नहीं आएगा ठीक है तो आप देख लो चाहे आप इस की तरीके से इसको डिल करेंगे आ रहा है बच्चों को मजा रही है clear है ठीक है तो बताओ भाई चलो आप मेरे साथ साथ बोलो बद सबसे बहुता फ्रैक्शन के कितने टाइप सोते तीन टाइप सोते कौन कौन से simple fraction decimal fraction continuous fraction ठीक है simple fraction के कितने टाइप होते तीन टाइप होते कौन कौन से proper fraction improper fraction और mixed fraction तो proper fraction का अधा proper fraction का मलब होता है और चिद्बिन बता proper fraction भी है कौन छोटा होगा numerator छोटा, denominator बड़ा, value हमेशा क्या होगी, एक से छोटी होगी ठीक है improper fraction, improper fraction में क्या होगा, numerator बड़ा होगा, denominator छोटा होगा, ठीक है, इसका मलब क्या होगा value हमेशा एक से बड़ी है, एक के बराबर होगी, ठीक है, अब mix fraction क्या होगा, mix fraction दो चीजों से मिलकर बना होता है, integer और fractions है ठीक है, तो ये जो नीचे 5 लिखा ये क्या होता है, divisor होता है ठीक है, ये क्या होता है, quotient होता है, ये क्या होता है remainder होता है, भाज बराबर, भाज गुड़े भागपल, प्लस, 6 फल बात समझ मैं आ रही है, और कहीं पर भी जैसे मालब कहीं लिखा हुआ है, कहीं लिखा एक सही तीन बटे चार, तो एक सही तीन बटे चार को आज के बात से बच्चे क्या पढ़ेंगे एक प्लस तीन बटे, चार बोलो भीया, आ रहा है, clear है चलिए, हटा दू भीया चलिए, हटा दे रहा हूँ इसका screenshot लेना बच्चों को जल्दी से लिलो फटाक से लिलो भीया, जल्दी से, जल्दी से चलिए, हटा दू, चलिए अब मैं आगे की बात करने जा रहा हूँ ठीक है, अब मैं fractions का आपको calculation करना बताने जा रहा हूँ ठीक है, मलब fraction का calculation कैसे करें, क्योंकि fraction को जो जोडते घटाते हैं, आप लोग आउंगा, तो इससे अच्छा है कि मैं बता दूँ, आपको सिखा दूँ, सिखा दूँ ठीक है, तो fraction का जोड़ घटाना अब हम लोग सीखने जा रहे हैं देखेगा, अभी आप लोग गलती करेंगे अभी आप लोग गलती करेंगे और उसी गलती से मैं आपको आगाह करूँगा और सारी चीजें सिखा दूँगा, ठीक, चलिए एक मिनट का बस मुझे समय दे दो मैं बस question खोल लूँ, और बस आपके सामने फिर तुरंत question लिख दूँगा और फटाक से फिर हम लोग उसका solution देखेंगे, पहले आप लोग करेंगे उसके बाद मैं करूँगा, ना चलिए आईए देखते हैं ओहो, नेट भी नहीं काम करता है नेट का बड़ा दिक्कत चलता है यहां भई, मेरे घर में ठीक है, क्या करोगे, ठीक है चलिए, खुल गया, खुल गया भई आप लोग, आप लोग बस मनाते रहो सारी चीज़े साही साही हो जाए मज़ा आ जाएगा, ठीक है चलिए, आईए देखते हैं शुरू करें चलिए पहला question है, खुल जा खुल जा सिमसिम, खुल जा भई खुल जा सिमसिम, नहीं खुलेगा खुल जा, वहाँ से आप लोग भी कहिए खुल जा सिमसिम नहीं कहोगे चलिए आईए खुल जा, धन्यवाद, ठीक है आईए, शुरू कहते है तो आज का पहला question यह है ठीक है, देखें, मैं बिटा अभी के बाद mix fraction को जोड़ा घटा है कैसे आता है, यह मैं आपको सिखाने जा रहा हूँ ठीक है, सिखा दूँ, आप गया है चले, चले, आईए देखें, लिखा हुआ है 11 सही 2 बटे 7 प्लस 7 सही 3 बटे 14 प्लस 5 सही 11 बटे 21, यह लिखा हुआ है ठीक है इस question को solve करके भी आपको बताना इस question का answer बताना लिखा हुआ 11 सही 2 बटे 7 7 सही 3 बटे 14 5 सही 11 बटे 21 इस question का answer फटाक से बताइए क्या हो सकता इसका answer इसका answer बताइए भाई जरूरी यह आपको बताना ठीक है, जब तक आप लुग ने दर तब तक मैं करूँगा नहीं ठीक है चलिए इस question का answer आईए देखते है ठीक है कर लिए होगा बच्चों ने देखे कुछ बच्चे इस question को कैसे solve करते हैं यह मैं आपको बता देना देख कैसे solve करते है सबसे पहले बच्चे करते है 11 को 7 से multiply करते है फिर 2 add कर देते है तो यहां 77 बटे 89 बटे 7 लिख देते है ठीक है फिर यहां 14 सदे 98 बटे 98 में 3 जोड़ते है 101 आता है 101 बटे 14 लिख देते है फिर 25 पंचे 105 अरे दुनिया भर किया पंचे आद नहीं करनी है ठीक है अब देखें अभी-भी मैंने सिखा वही चीज मैं apply करके आपको दिखाने जा रहा हूँ ठीक है जैसे कहीं 11 से 2 बटे 7 लिखा है तो 11 से 2 बटे 7 को आज के बाद से बच्चे क्या लिखेंगे सारे बच्चे सबसे पैदे तोड़ लो तोड़ना अभी-अभी सिखाया था 11 से 2 बटे 7 को 11 प्लस 2 बटे 7 लिख सकते है बोलो मेरे दोस्तों लिख सकते हैं का नहीं लिख सकते हैं लिख सकते हैं ठीक है 7 से 3 बटे 14 को क्या लिख सकते हैं 7 प्लस 3 बटे 14 लिख सकते हैं ठीक है सबभी अब यही बताया था सु सो नहीं गलते वाई वीडियो देखते आठ Contrabe तक समय जड़ते हैं तो के राट मैं एवी डिकूंटे एक्षकता सब्सक्राइब ठीक है जब भी math को पढ़ना है तो पूरे जोस के साथ पढ़ना है clear है ठीक है तो 3,2,7 को क्या लिखना है 11,2,7 इसको टारे 3,14 इसको 5,11,23 अब दीक है इसको क्या सॉल करें सबसे पहले जो इंटीजर है मिटा उनको एड़ कर लो बतावी 11 में 7 जोडो ठीक है और फिर उसमे सबसे बड़ा नंबर को आता है पक्का बता दूं क्या चलो बता देता हूं लेको सबसे बड़ा नंबर को आने बता हूं सबसे बड़ा नंबर एक्कीस है ठीक है तो जो सबसे बड़ा नंबर है उसको उठा लो उठा लिए एक्कीस को उठा लिए ठीक है अब जिसको उठाओ सबसे बड़े नंबर को उसका टेबल पर बता है एक्कीस से कर जाता है होता है होता है होता है होत 42 होगा लिलिख ली LCM प्लेयर है ठीक है अब जब 7 14 21 का LCM 42 आ गया तो इस 42 को 7 से भाग दो तो कितना आएगा 6 आएगा 42 बटे 7 करोगे मेरे भाई तो 6 आएगा अच्छे 42 बटे 7 करोगे 6 आएगा 6 को 2 से मल्टिप्ल आएगा तो 6 दूना 12 ठीक है इसी तरह 42 को 14 से भाग दो तीन आएगा तीन तीन नो ठीक है इसी तरह 42 को 21 से भाग दो तो 2 आएगा 11 दूना 22 बोलो मेरे दोस्त आ रहा ह तो देखो, 23 तो 23 आई है, प्लस, 12 में नहो जोड़ो, 21 आएगा, आएगा, गिनी, आएगा, और 21 में बाई जोड़ोगी, तो 43 आएगा, क्या आएगा, 43 थीक है, तो 23 प्लस, 43 बटे, 42, आया की नहीं आया, यह बात समझ में आ गई, ठीक है, कर गाशकाें अच्छा या यह बता हूँ ए ही जो 42 ए flour 43 काच सकते हैं के नहीं काच सकता है हूट एक बाद और और सिरहarım 2.18.22 जिनी बार टेबल पढ़ उसको यहां लिए लिख दो फिर 43 में 42 गया कितना बचा एक बचा ठीक है तो एक से 1 बट्टे बचा ठीक है तो answer क्या आ गया 23 में एक जोड़ो ये integer integer जोड़ जायँगे न तो answer गया 24 चौवरेम से 24 चौवरेम से एक बट्टे तो इस question का joh finally answer आ गया वो क्या आ गया बटा मज़ा आ रहा है ठीक है मज़ा आना चाहिए ठीक है सबसे जरूरी चीज़ है मज़ा और सबसे जरूरी चीज़ है मैस जिंदगी में खेल दो ही चीज़ जरूरी एक मैस और एक मज़ा ठीक है और मैस पढ़ते समय जब तक मज़ा ना है तब तक विकार है ठीक है फिर समय एक को दिखाने प्लाइब एक स्बसे पहले 11 प्लस दो बटब गड़ी साथ लिख लिए 7 फ्लस 3 बटफियर फांच प्लस सिग्राइब टैस फांट सेफाने सर्फ टीन इस सबको जोड़ टेस थीक है अगला कोशन कराऊ हूं पक्का चले हटा अगला कोशन मैं कराने जारा हूँ कि घर्मी के कारण यहां निकल जाती पड़ाते पड़ाते हैंघार करिए अब पूरे रीवा प्या में फैकला दो कि बिया कोई आपको math पढ़ा रहा है ठीक है कोई math पढ़ा रहा है और पढ़ डालों ठीक है वाँ समझ मैं और एक बार तुन्हें वीडियो वेटा फैला दीना मार्केट में आग लग जाएगी ठीक है आग लगाने का काम तुम्हीं लोग का है ठीक है मैं तो ख्याल पढ़ाऊंगा clear ठीक है चलिए आईए देखते हैं अगला कोशन अगला कोशन है 14 सही एक बटे ग्यारा प्लस 9 सही एक बटे बीस नो और माइनस 9 सही बारा बटे पचपन ठीक है 9 सही बारा बटे पचपन आईए इसको solve करते हैं करें ठीक है चलिए इसको कैसे solve करेंगे फिर वही पहले break कर लो 14 प्लस एक बटे ग्यारा प्लस 9 प्लस एक बटे बीस और यहां माइनस देखिए इस दोनों के बाहर लगा हूँ है ना तो माइनस इसके साथ भी आए गो इसका यह कुछ बच्चे क्या गयते माइनस 9 प्लस 12 बटे पचपन लिग देते हैं गलती हो जाता है ना लेकिन यहां पर क्या होगा माइनस 9 माइनस 12 बटे पच्पन यह काम आपको करना है बस समझ ठीक है तो बताओ 9 से 9 क्या होगे विटा कैंसल आउट हो गया ठीक है तो 14 तो 14 प्लस ठीक है फिर 1 बटे ग्यारा एक बटे 20 और माइनस 12 बटे 55 का क्या ले लो LCM ले लो ले लिए ठीक है 14 तो 14 आई है प्लस 11 25 का LCM क्या आएगा 220 कैसे आएगा 11 25 में सबसे बड़ा नंबर 55 है 55 का टेबल पढ़ो 55 एककम 55 पच्पन दुना 110 55 तिया 65 55 चोग 220 ठीक है तो इसे भाग दोगे तो 220 बटे 11 करोगे 20 है कि 20 एककम 20 ठीक है 220 बटे 20 करोगे 00 करटा 22 बटे दो 11 एककम 11 ठीक है इधर 220 बटे 55 करोगे 4 हैगा 12 चोग 48 ठीक है तो यहाँ 14 तो 14 है यह प्लस 20 में 11 जोड़ोगे 31 आएगा और 31 में से 48 गया कित्ता बचा माइनस 17 बटे 220 समझ गया ठीक है तो यहाँ पर क्या आगया 14 प्लस माइनस 17 बटे 220 बात समझ गया ठीक है लेकिन दोस्त अभी कहानी खतम नहीं हुई अच्छा कुछ बच्चे कह रहे हैं कहानी खतम थो गई है अगर ये दिक्कत बैदा करें तो अब इसको हटाइं कैसे अब देखें कुछ बच्चे मेरे पास आते हैं दिमाग लगाते हैं क्या दिमाग लगाते हैं कि इस 220 को 14 से मल्टिप्लाइगा दी जो इसमें 17 घटा दीजिए बिटा बहुत calculation हो जाएगी अब देखें calculation कैसे कम करें देखें कभी भी यहां वादा नंबर और यहां वाला नंबर बड़ा है ठीक है 14 भी बड़ा दो में बड़ा है ठीक है तो हमेशा आगे वाले नंबर को Plus 1 में break लिए को इस以ब ब्लस 1 में break लिए झासे आगे की लिए कि उनका 1320 नहीं आया समझ मिठ फीक है इवह फ인지 adjustments in तो चौद है घलत नहीं है यार ठीक है वो भी सब्सक्राइब मरे दोस्ट तो चौदा उन्दम 13 फ्लस एक माईनस 17 बटे 220 तो 13 पूट अनसर क्याइब चीन पूट 203 बटे 220 तो finally question का answer आ गया 13 से 203 बटे 220 आ रहा है बच्चों को ठीक है यहां से मैं एक बार फेस है पूरा यह फेस एक्स्प्रेंट कर दूँ चलिए एक बार फेस एक्स्प्रेंट कर दूँ ठीक है 220 बटे 20 करोगी 11 कम 11 220 बटे 55 करोगी 4 12 चोप 48 20 में 11 जोड़ी 31 31 में बटा ले गया माइनस 17 बटे 220 फेस को प्लस माइनस 14 माइनस 17 बटे 220 अब यहां से मैंने क्या किया यह भी नंबर बड़ा यह भी नंबर बड़ा 14 को ब्रेक कर लिया 13 प्लस एक में ठीक है ठीक है मजा आना चाहिए ठीक है बिना मजा के कोई जिन्दगी का कोई मजा नहीं है ठीक है और एक कोशन करा दूँ धासूसा धासूसा कोशन करा दूँ मेरे दोस्त चलो अपने दोस्तों को मैं एक धासूसा कोशन करा देता हूँ ठीक है तो यह खुलता नहीं है नेट की भी दिक्कत है तो खुलता नहीं यह कोश्चन तो क्या करूं चलो खुलने दो देखता हूं शायद खुल जाए तब तक इसको अटा दो इसका स्क्रीन शॉट ले लिजे ले लिए चलिए अटा देता है इसको और घर में पढ़ाई बढ़ाई चल रही आप लोग की भई घर में पढ़ाई गए तरह यार ठीक है इतनी महनत की जा रही तुमारे लिए ठीक है कमसे हम इस महनत को देखते हुए ही आप महनत कर डालिये जितना मुझे पढ़ाने में मज़ा आता है उतना ही आपको पढ़ने में भी मज़ा आना चाहिए ठीक है तब काम बनेगा ठीक है तब ही हमारी और आपकी दोस्ती पॉसिबल है ठीक है कि जितना मुझे पढ़ाने मज़ा आ रहा है उतना ही आपको पढ़ने मज़ा आना चा question यार download हो रहा है चलिए कोई बात नहीं इसको download होने ही दीजिए तब से मैं कुछ और question आपको कराने जा रहा हूँ करा दूँ चलिए और भी question है कोई दिक्कत नहीं है question की कमी नहीं है एक जगे से नहीं होगा तो कल उसको करा देंगे download जब हो जाएगा question कमी नहीं है एक जगे से अगर हमें question नहीं मिलेगा तो हम लोग दूसरी जगे से question उठाएगा question दो उठाने है चलिए एक अगला question देखिए यहाँ पर जैसे माली जे लिखा हुआ है एक हलका सा question करा हूँ 3 by 4 plus 1 by 2 यार यह question तो हर एक बंदा कर लेगा वही ठीक है 3 by 4 plus 1 by 2 को हमें solve करना है क्या solve करिंग देखिए 4 और 2 का LCM क्या होगा 4 होगा होगा की नहीं होगा 4 एक कम 4 ठीक है 3 एक कम ठीक ठीक है 4 बटे 2 दो एक कम 2 ठीक है अगला question एक है मैं fraction को आपको जोड़ना सिखा रहा हूँ कि fraction को जोड़ा कैसे आता है आपका जो वो एक्जाम होने वाला है कौन सा अरे यही प्रहरी वाला ठीक है प्रहरी वाला जो एक्जाम होने वाला है इसमें इस तरह के question पूछे आ सकते है ठीक है 3 by 4 plus 5 by 8 sorry 5 by 8 है 5 by 8 plus 9 by 24 3 by 4 यहां पर देखो मधुमक्ही भी आ गई है मधुमक्ही भी आ गई है तो जिस वजे से थोड़ा सा दिक्कत हो रहा है कोई दिक्कत नहीं है 3 by 4 plus 5 by 8 plus 9 by 24 ठीक है कुछ बचे करे जंगल में पढ़ा रहे है नहीं जंगल नहीं पढ़ा रहे है लेकिन क्या है कि पता नहीं आजकल मधुमक्हीयां बहुत सारी आखी मेरे घर में ठीक है पता नहीं कहाँ कुछ साहद वायत का मामला हो रहा है 3 by 4 5 by 8 9 by 24 है ठीक है अब इसको कैसे करें बताओ 4 by 24 कैल्सियम क्या हो बढ़ा 4 by 24 सासे बड़ा नंबर 24 है तो 24 ही होगा क्योंकि 24 आट से भी कटता और चाट से भी ठीक है 24 बटे चार 6 6 3 18 24 बटे 8 3 5 3 15 ना 24 बटे 24 1 9 9 ठीक है चलो 18 में 15 जोड़ो अब 18 में 15 कैसे जोड़ेंगे यह भी मैं सिखा दे रहा हूँ पहले 18 में 5 जोड़ो ठीक भाई 15 को 10 प्रस 5 में तोड़ो ठीक है 18 में 5 जोड़ो के 23 आएगा 23 में 10 और जोड़ो 33 ठीक है 33 में 9 जोड़ो 42 ठीक है तो 42 बटे 24 आ गए आगए एक नहीं आ गए ठीक है 24 किस से कटेगा, कटेगा किसी से, हाँ कटेगा, किस से कटेगा 2 से कटेगा, 3 से कटेगा 3 से कट लेते 3 1 कार्ट meditate 3 1 चॉक 12, ठीM आटे 24, ठीM ओर 2 से और कट लूँ 2 सतै 14 और 2 चॉक 8, ठीM 7 by 4, ठीM 4 8 24, calcium 24 होता है 24 बटे 4 किया, 8 आ गया ठीक है 24 बटे 4 आठ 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 यहां पर 24 बटे 24 बटे 4 के ची आए ना 6 6 3 18 24 बटे 8 3 5 15 24 24 एक ना एक कम नो जोड़ लिया आंसर आगिया ठीक है चली अगला question देखते हैं यह सारे question तो ठीक है अभी देखिये बहुत धासूई fraction चलेगा बढ़ई कोई जल्दी ना मचाना मुससे कोई जल्दी नहीं मचाएगा कि सेरे जल्दी जल्दी में सब पूर्टा में कराना चालूगा इसे तो कुई जल्दी नहीं में चाहेगा, fraction अभी चलेगा, कुछ दिंग, ठीक है, चलिए एक अगला कोश्चन में कराने जा रहा हूँ, आइए देखते हैं, हटाद इसको, चलिए, अगला कोश्चन, 23 सही, 5 बटे 12, प्लस, 35 सही, 7 बटे 15, माइनस, 47 सही, 7 बटे 30, ठीक है, चलिए, अभी इस कोश्चन को आईगे, देखते हैं, कैसे करेंगे, देखें, सबसे पहले मैंने बताया था, इसको, ब्रेक करेंगे, इसको, ब्रेक करेंगे, क्या होगा, 23 प्लस, 5 बटे 12, होगा, इसको करेंगे तो, 35 प्लस, 7 बटे 15, इसको करेंगे तो, 47 और माइनस, 7 बटे 30, होगा, कि नहीं होगा, आ रहे है बच्चों को, यही चीज़ सिखाई थी, नहीं सिखाई थी, ठीक है, अब बताओ, 23 में 35 जोड़ो, फिर उसमें 47 माइनस कर लो, ठीक है, तो 23 में पहले, 35 में 30 जोड़ो, ठीक है 35 में 3 जोड़ो, कितना ऑगा, 38, 38 में 10 और जोड़ो, 48, 10, 58, ठीक है, और 58 में 47 माइनस कर लो, ठीक है, 58 में 47 माइनस करोगे, 11 आएगा, कितना आएगा, 11, आएगा कि नहीं आएगा, ठीक है, आएगा भई, ठीक है, बच्चों, 35 में 30 जोड़ो, कैसे 5, 3, 8, 3, 2, 5, 8, चार गया, 11 आगया, ठीक है, प्लस, इन सब को ब्रैकेट बंद कर लो, 5 बटे 12, प्लस, 7 बटे 15, और माइनस, 7 बटे 30, बोलो भई, ठीक है, ठीक है, ठीक है, अच्छा, अब 11 तो 11 ही ये, 12, 15, 30 के LCM लोगे कितना आएगा, 60 हैगा, नहीं आए, क्योंकि 12, 15, 30 में सबसे 12 से, ठीक है, तो 60 बटे 12 किया, 5, 25, ठीक है, प्लस, 60 बटे 15 किया, 4, 7, 28, प्लस, सारी, माइनस, 60 बटे 30 किया, 2, 7, 2, 14, बोलो मेने दोस्त, आ रहा है, ठीक है, 11 तो 11 ही ये, प्लस, यहाँ पर देखो, क्या नाम है, 28 में से 14 गया, तो 14 बचेगा, 28 में 16 गया, 14 बचेगा, अब 25 में 14 जोड़ों, तो 25 में 14 जोड़ों गया, तो कितना आएगा, 25 में 4 पर जोड़ों, 29 में 10 और जोड़ों, 49, 39 अपॉन 60 आगया, 39 अपॉन 60 बचेगा, ठीक है, तो यहाँ पर क्या आगया, 11 प्लस, इसको काटनों काट लो, 3 से, 3, 1, 3, 3, 9, और 13 बटे 20, तो आंसर के आगया, 11 सही, 13 बटे 20, तो फाइनली इस कोश्चन का अंसर के आगया, 11 सही, 13 बटे 20, ठीक है, 11 सही, 13 बटे 20, समझ गया, कुछ गरबड हो गया, गरबड को नहीं हो नीचे मेरे क्याल से, ठीक है, फिर से चकल दो चाहो दो, भाई, 23 में 35 जोड़ों, 35 में 3 जोड़ा, 38, 58, 28 में 47 गया, किता बचा, 11, तो 11 लिख दिया, प्लस, 5 बटे 12, प्लस 7 बटे 15, माइनस 7 बटे 30, इसका NCM 60 है, 12, 65, 25, इधर 15, 60, 7, 28, इधर, सादुना 14, इधर 14 है, 25 में 14 जोड़ों, 49, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, 11 सही, 13 बटे 20, क्लेर है सबको, आ रहा है समझ में ब चलिए, और भी थोड़ा सब पता देता हूं, फेजाता हूं, एक आग दो कोशन और करा देता हूं, करा दे, इक शाय, चलिए, एक आग कोशन और देखते हैं, हटा दी इसको, इसका इसको इन चौट ले लिजए, तो फ्रैक्शन को ये जोड़ना घटाना, अभी मैं सिखा रहा हूं, अभी ये फ्रैक्शन की शुरुवात है, फ्रैक्शन में बहुत सारे कॉंसेप्ट अभी आएंगे, ठीक है, फ्रैक्शन जैसी खतम होगा, वैसी हम लोग फिर, एक नया कॉंसेप्ट उठाएंगे, माइनस तेइस सही एक बटे दो, माइनस सोला सही तीन बटे चार, प्लस पैंतिस सही पांच बटे छे, ठीक्शन है, आई ये देखते हैं, फिर वही गाम करेंगे, पहले इसमें अलग-अलग कर लो, नौ, माइनस तेइस, सॉरी, नौ, प्लस दो बटे तीन, माइनस तेइस, माइनस एक बटे दो, माइनस सोला, माइनस तीन बटे चार, और प्लस पैंतिस, प्लस पांच बटे छे, है न, ठीक्शन है, तो देखों, नौ तो नौ है है, और ये भी है, ठीक्शन है, सबसे पहले, तेइस में सोला जोड़ लो तो नो मैणस हो जाएगा तो नौ मैनस मेज़ा खाएगा तो नौ मैनस हो जाएगा तो नौ दूरी पाच आज आएगा नहीं आजएगा बुलो फेसा समझा दो भाई पहले 23 में 16 जोड़ो तो कितना आएगा 49 आएगा 39 प्लस 35 क्या होगा माइनस 4 होगा और 9 माइनस 4 क्या होगा 5 होगा clear है आप सबको ठीक है बात समझगे बच्चों को प्लस यहां पर 2 बटे 3 माइनस 1 बटे 2 माइनस 3 बटे 4 और प्लस 5 बटे 6 ठीक है यह है तो देखें यहां पर LCM आईए ले लेते हैं 3 2 4 6 का LCM 3 2 4 6 सबसड़ा नंबर 6 है तो 6 कम 6 6 6 से कटता 2 से कटता 4 से नहीं 6 दूना 12 12 12 गरहें 6 से भी 2 से और 3 से बिचाots ए तो लसी हम क्या आ गया 12 हो गया 12 क्या तीन केट आएगा 14 यहांस eBay Soul करेंगे तो दरभ फार यहां दृस मुंस्त बटे 6 करेंगे तो थीन आएगा 2 मुन वर द्शकति है normal a अ ठीक है चलिए तो यहां पर देखो 9 6 15 माइनस का ठीक है और माइनस के 15 प्लस 10 जोड़ों माइनस 5 आएगा और 8 माइनस 5 तीन ना तो यहां फाइनली क्या गया 5 प्लस 3 बटे 12 ठीक है तो 5 तो 5 है यह 3 बटे 12 मलदा 1 बटे 4 तो अंसर के आगे पांस एक बटे चाहिए देख लो भाई सहीत है वहीं दस आट अठारा होता है अठारा में सपंद्रा के तीनत आएगा ना थीक है पांस एक बटे 4 ठीक है तो इस कोश्चन का अंसर आ जाएगा पांस ही एक बटे 4 आ रहा है बच्चों को ठीक है चलिए आज इतना ही रखते है ठीक है आज इतना ही रखते है कल इसी के आगे और भी कोश्चन कराके ठीक है फिर कल मैं आपको एक कॉंसेट बता दूँगा एक आता है मलब की सीडी वाला कॉंसेप्ट आदा मलब सीडी की अगर आज इतना ही रखते हैं तो आज के लिए इतना ही कल फिर मिलते हैं तब तक घर में पढ़ाई करते रही है ठीक है तो ओके थैंक्यू सो मच और अपना ख्याल रखें